chichad से बहुत सारे लोग परेशान हैं क्योंकि ये एक ऐसा पैरासाइट है जो आपकी भेड़ को, आपकी बकरी को, कुत्ते को, बिल्ली को, गाय को, भैंस को, सभी को नुकसान पहुंचाता है। और बहुत से लोग इसी के समाधान को लेकर गूगल पे भी सर्च करते हैं, यूट्यूब पे भी सर्च करते हैं, पूरे सोशल मीडिया पर सर्च करते रहते हैं कि हमें कैसे ना कैसे करके chichad को खत्म करने का पूरा पक्का इलाज मिल जाए। और आज मैं आपको उसके इलाज को बताने से पहले ये बताऊंगा कि chichad असल में वर्क कैसे करता है। इसके बारे में बहुत से सीक्रेट हैं जो आप अगर जानेंगे तो आपका दिमाग हिल जाएगा सच में। लेकिन अगर आप एक बार इसके पूरे के पूरे सिस्टम को समझ गए कि chichad वर्क कैसे करता है तो आप इसे खत्म भी कर सकते हैं। और जैसे मैंने अपने यहां पर खत्म किए थे वही तरीका आज आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, मेरा नाम है amit bhobhia और आप देखना शुरू कर चुके हैं ABC INDIA। शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों chichad के बारे में जो हिडन फैक्ट्स हैं उनको जान लेते हैं। chichad जो है वो 100 से भी ज्यादा प्रकार के होते हैं, लेकिन सभी का एक ही काम होता है। उनका काम होता है कि किसी तरह से खून चूसना और धीरे-धीरे खून चूसते हुए अपने साइज को बड़ा करना और उसी के साथ-साथ 16 प्रकार की बीमारियां जो है वो फैलाना। आपको काटेंगे तो आप में फैलाएंगे, जानवरों को काटेंगे तो उनमें फैलाएंगे। chichad की एक प्रॉपर्टी होती है कि अगर इसे 2 साल तक ब्लड ना मिले पीने को तो भी ये जीवित रह लेता है। और यही वजह है कि हम अपने एरिया के अंदर स्प्रे भी कर लेते हैं, पशुओं को इंजेक्शन भी लगा देते हैं, दवाइयां भी लगा देते हैं, लेकिन chichad खत्म नहीं होते। तो आज उसका सॉल्यूशन भी आप लोगों को बताऊंगा। लेकिन chichad की सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जो है वो पहले समझ लीजिए। अगर मान लीजिए आपको मधुमक्खी ने काटा या फिर आपकी गाय को काटा तो हम तुरंत रिएक्ट करते हैं, गाय भी तुरंत रिएक्ट करेगी। अगर मच्छर भी काटता है तो भी हम तुरंत रिएक्ट करते हैं, लेकिन chichad अगर काटता है तो हम रिएक्ट नहीं करते और ना ही कोई पशु जो है वो रिएक्ट करता। उसके पीछे की सबसे बड़ी वजह यह है कि जो chichad के सलाइवा है, सलाइवा है उसके अंदर पेन नबिंग प्रॉपर्टी होती है, मतलब जहां पर आपको दर्द होना है उस एरिया को सुन्न करने की क्षमता होती है। इसीलिए जब वो आपका खून चूसने लगता है तो वो पूरी पिन भी आपके बॉडी के अंदर जो है घुसाता है खून लेने के लिए, लेकिन वहां पर दर्द नहीं होता क्योंकि उसके सलाइवा में पेन नबिंग प्रॉपर्टी जो है, है, यानी वो सुन्न कर देता है आपके उस एरिया को या फिर आपके जानवर के उस एरिया को। इसी वजह से chichad जो है उनको हम खत्म नहीं कर पाते। अब रही बात, कई लोग कहते हैं कि जब भैंस पानी के अंदर नहाने जाती है तो उसके ऊपर कम chichad लगते हैं, और जो भैंसें पानी के अंदर नहीं नहाने जाती या गाय जो है वो नहीं नहाने जाती उनके अंदर ज्यादा chichad लगते हैं। तो आपको बता दूं, कई प्रकार के ऐसे chichad होते हैं जो पानी में डूब जाते हैं, वो तो उतर जाते हैं, लेकिन कई ऐसे chichad भी हैं जो 2 से 3 दिन तक अगर पानी में डूबे रहें तो भी नहीं मरते। हाँ, ये बात सच है कि chichad जब पानी में डूबता है तो वो अपनी जगह छोड़ देता है, लेकिन यह भी सच है कि दो से तीन दिन तक कई प्रकार के ऐसे chichad हैं जो नहीं मरते। इसी के साथ आपको बता दूं कि जो दूध है उसके अंदर कमी आना शुरू हो जाता है, फीवर होना पशु को शुरू हो जाता है। इसी के साथ रिप्रोडक्शन सिस्टम जो है उसके अंदर भी कई प्रकार की कमियां आती है। जैसे मेल के अंदर स्पर्म काउंट कम होने लगते हैं, फीमेल के अंदर अबॉर्शंस बढ़ने लगते हैं। तो ये सब चीजें हैं, इसी वजह से आपको अपने पशुओं को चीचड़ों से दूर रखना चाहिए। अब दूर रखने के कुछ तरीके हैं। जो तरीका हमने इस्तेमाल किया और जिसके अंदर हम कामयाब हुए वो तो ये है कि आप मुर्गे के छोटे-छोटे बच्चे पाल लो। आपने हमारे घर की कई वीडियो देखी होंगी, उनमें भी मैंने इस चीज को बताया। मुर्गे के छोटे बच्चे पालोगे तो ये उस chichad को खाएंगे और अपने भोजन के रूप में इस्तेमाल करेंगे। वो chichad नेक्स्ट जनरेशन में बढ़ नहीं पाएगा, आगे नहीं जा पाएगा। तो ये चीचड़ों को खत्म करने में सबसे अच्छी भूमिका जो है मुर्गे के बच्चे ही निभाते हैं। इसी के साथ साथ आप लोग जो भी पशुओं के खाने की व्यवस्था करते हैं और जो भी वो प्लेस आपने बना रखा है वहां पे किसी भी प्रकार की कोई भी दरार नहीं होनी चाहिए। प्रॉपर जो है प्लास्टर करके एकदम अच्छे से आपको बनाए रखना है, ताकि दरार होगी तो उसके अंदर chichad जो है वो रहेंगे। तो chichad दरार नहीं है तो वहां पे नहीं रह पाएंगे। इसलिए मेरा तो यही सजेशन है आपको कि केमिकल्स का इस्तेमाल पशुओं पे ना करो इतना ज्यादा कि उनको और दिक्कतें होने लग जाएं, क्योंकि एक डिबेट ये भी चलती है कि पशु जो है वो तनाव में होता है, ऊपर से आप इंजेक्शन दे देते हैं या केमिकल वाली दवाइयां उसके ऊपर लगा देते हैं, तो उसके कारण भी उसके हार्मोन्स के अंदर इन्फ्लेशन होता है और जिसकी वजह से उसको और दिक्कत आती है। इसलिए आप सबसे अच्छा काम यही करिए कि आप चिकन, ये मुर्गे के जो बच्चे हैं इनको पाल लीजिए, और इनको पालोगे तो आपके जो chichad हैं वो एकदम खत्म हो जाएंगे। खैर दोस्तों, शायद इस वीडियो के अंदर आपको मैंने जो सच्चाई है वो बताई है। अगर आपको ये चीज़ पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, चार किसानों के साथ शेयर भी करें। अगर पसंद ना आई हो तो कोई बात नहीं, अपना सजेशन जो है वो कमेंट बॉक्स में दे देना। खैर देखते रहिए ABC INDIA.